हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. बारिश के समय हमारा ये Adenium ख़राब हो रहा था, इसमें जो है fungus लग गई है। तो आज के वीडियो में हम इसको ठीक करेंगे, साथ में पूरे one month का update भी दिखाएंगे। तो सबसे पहले जिस हिस्से में fungus लगी थी उसको बिल्कुल अच्छी तरीके से काट करके अलग कर दे रहे हैं। ये आप चाकू या फिर ब्लेड की हेल्प से कर सकते हो, जो थोड़ा सा शार्प रहे ज़्यादा अच्छा है। Fungus लगा हुआ हिस्सा बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अगर ज़रा सा भी रह गया दोस्तों तो दोबारा से फिर से fungus ग्रो हो जाएगी। ये वाला काम जो है आप अपने बड़े से बड़े Adenium में भी कर सकते हो। मैंने जो है इससे पहले वीडियो बनाया था जिसमें कि दिखाया था, काफ़ी बड़े प्लांट के संग भी मैंने यही ट्रीटमेंट किया है। जब ये आपका fungus लगा हुआ हिस्सा पूरी तरीके से निकल जाए तो उसके बाद इसमें हल्दी पाउडर लगा दे रहे हैं। हल्दी पाउडर लगा करके इसको कम से कम दो दिन ऐसी जगह पर रखिएगा जहां बारिश का पानी बिल्कुल ना लगे। धूप लग सकती है लेकिन बारिश का पानी बिल्कुल ना लगे, ये ध्यान रखिएगा। जब दो दिन ये रखा रहेगा उसके बाद ही इसमें कुछ काम करेंगे। हल्दी जो है एक एंटीसेप्टिक है, फंजीसाइड का भी काम करती है। तो हमने कहा तो था कि दो दिन रखना है, लेकिन दोस्तों पूरे पाँच छः दिन हो गए रखे हुए। इसके चक्कर में इसके नीचे की पत्तियां भी पीली पड़ गईं, लेकिन इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पीली पत्तियों को हटा दे रहे हैं। अब इसको जो है नए सॉइल मिक्स में बनाएंगे, लगाएंगे। पुराना वाला सॉइल मिक्स ना ही यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है। यहाँ पर ये बिल्कुल सूखी मिट्टी लिया है, साधारण मिट्टी है। जितनी मिट्टी है उसका वन थर्ड मात्रा में मैंने ये सैंड यानी कि बालू लिया है और केवल फाइव परसेंट, पूरे सॉइल मिक्स का फाइव परसेंट नीम की खली लिया है। आप चाहो तो इसकी जगह बवस्टीन पाउडर या साफ भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी फंजीसाइड पाउडर यूज़ कर लीजिए। मेनली बात यह है कि इसमें दोबारा से fungus ना लगे, कोई भी गोबर खाद कंपोस्ट यूज़ नहीं करा है। ये मिट्टी का गमला है, ड्रेनेज होल को देखिए कवर करने के लिए ये जो गमले के पीसेस होते हैं इसको ऐसे ढक रहे हैं कि पानी बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पानी रुके ना गमले में, सब बह जाए और मिट्टी भर दे रहे हैं। मिट्टी को थोड़ा सा दबा दबा के भरिएगा, गैप ना रहे या पॉकेट्स ना रहे, नहीं तो वहीं पर fungus फिर से ग्रो हो सकती है। वैसे तो नीम की खली मिली है तो वो fungus को बढ़ने से रोकती है। अब इसके बाद दोस्तों हम जो नया प्लांट था ये जिसमें हल्दी पाउडर लगाया था इसको लगाएंगे। इस साइड से देखिए सब जड़ें निकली हुई हैं और दूसरा जड़ों वाला हिस्सा पूरी तरीके से काट दिया था। तो जिस हिस्से में जड़ निकली है उसको हम मिट्टी के टच में ज़्यादा ला रहे हैं ताकि जड़ें जो हैं वो अपना काम करना शुरू करें और जो हिस्सा हमने काटा था उसको मिट्टी के ऊपर ही रख रहे हैं, मिट्टी में नहीं दबा रहे हैं। ये वाला छोटा सा भी है, एक ही इसमें जड़ है, लेकिन हम इसमें भी सोच रहे हैं ट्राई करके देख ही लिया जाए, उसको आगे का ग्रो हो जाएगा ये भी।
ये गिर रहा था इसलिए मैंने ये पत्थर का पीस ऐसे लगा दिया ताकि ये सीधा खड़ा रहे, क्योंकि जिसमें हल्दी लगाई है ना, हम नहीं चाह रहे हैं कि वो मिट्टी के टच में ज़्यादा अभी आए फ़िलहाल। इसके बाद पूरा गमले में मिट्टी ऊपर तक भर दी है ताकि पानी बिल्कुल ना इसमें जमे। और इसको जो है अब हम अपने सभी पेड़ों की छाया के छाया में रख देंगे, बारिश के पानी से दो तीन दिन बचाएंगे। ये अपडेट दोस्तों आप देख रहे हो one month का, नई ग्रोथ भी देखिए चालू सी दिख रही है यहाँ पर one month का। इसको जो था एक हफ्ता तो मैंने सब प्लांट्स के बीच में रखा था, छाया में रखा था, बारिश के पानी से थोड़ा सा बचा लिया था। बाद में वन वीक बाद, बाद ही हम जो थे नॉर्मली सब प्लांट्स के साथ मैंने रख दिया था इसको। फुल सनलाइट में बारिश का भी पानी लगता रहा। ये छोटा वाला प्लांट है, इसकी पत्तियां देखिए गिर गई हैं लेकिन मरा नहीं है। ये देखिए हल्दी लगी हुई थी तो अब ये हिस्सा बिल्कुल सूखा है, मिट्टी लगी है लेकिन अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, मजबूत है, अब कोई fungus वंगस नहीं आ रही है, ये सब मजबूत दिख रहा है हिस्सा। तो एक महीने में नई ग्रोथ चालू हो गई है इसकी। इवन इसमें देखिए वीड भी निकल आई है किनारे किनारे। इसमें जो है अभी कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र नहीं डालेंगे, कुछ भी केयर करेंगे तो नेक्स्ट फरवरी में ही करेंगे इसकी। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।